सिधर मैया ने करनाटक के मुख्यमंत्री के रूप में सपत ले ली है राज़ेपाल थावर चंदकेहलोत ने उनको पद और गोपनियता की सपत दिलाई यह दूसरी बार है जब उन पर कॉंग्रेस ने भरोसा जताते हुए उनने दूसरी बार राज़ की कमान सभालने का मौका दिया है करनाटक की नौन ने उक्त कंग्रेस सरकार अपनी पहली कैबिनेट में अपने पांच चुनावी वादों को पूरा करने जा रही है कॉंग्रेस ने तरा राहूल गान्धी ने इन पांच खुस्ड़ाओं को पूरा करने का एलान कर दिया है प्रधान मंत्र नरेंद्र मोदी जी सेवन सिखर सम्मेलन को लेकर जापान के हिरोसिमा के दौरे पर है इसी बीच हिरोसिमा में G7 सिकर सम्मेलन से इतर पियमोदी और उक्रेन के राष्टपती बलार दिवमीर जलेंसकी के बीच दिपच्छी वारता सनिवार को हुई पियम मोदी और जलेंस्की की पिछले साल फरोरी में शुरू हिरूस यूक्रेन यूद के बाद पहली मुलाकात है जापान के हिरोसिमा सहर में G7 सिखर सम्मेलन में सनिवार को पियम मोदी ने कई बड़े नेताओं से मुलाकात की भारत इस संगठन का हिस्सा नहीं है लेकिन एक मेहमान देश के तोर पियम मोदी इस सिखर सम्मेलन में सामिल हुए यहां उन्होंने दुनिया भर के कई बड़े नेताओं से मुलाकात की इनमें अमेरिका के राष्टपती जो बाइडन से लेकर बिटेन के राष्टपती रिशी सुनक तक सामिल रहे अमेरिका की एक अदालत में 2008 में हुए मुंबई हमले के साजिस करता और जेल में बंद तहवर हुसेन राडा के प्रतियरपड की मंजूरी दे दी है 16 माइको कालिफोर्निया के यूएस डिस्टिक कोट की मजिस्टेट जज जैकलिन चूल जियान ने अपने आदेश में लिखा राणा उन अपरादों के लिए प्रतियरपड योग्य है जिसमें उसके प्रतियरपड का नुरोथ किया गया है RBI ने सुक्रवार को 2000 रुपए के नोट को सर्कूलेशन से बंद करने का अलान किया है हलांकि इन नोटों को 30 सितंबर तक वैद माना जाएगा इसको लेकर अप करनाटक सेमसे धर्मयने विजेपी पर निशाना साधा है उन्होंने कहा कि विजेपी अपने नाकामियों से ध्यारन हटाने की कोसिस कर रही है 2000 रुपए के नोटों के सर्कूलेशन बंद होने पर आमादमे पार्टी के नेता और राजसभासांसर संजय सिंग ने आज प्रेस कांफरेंस की इस दोरान उन्होंने पियम मोधी पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा चुकी देश का पियम एक अनपढ़ा आदमी है और ऐसा आदमी ऐसा मुर्खता पुड़ फैसला लेगा दकेडला स्टोरी इस साल की चुनिंदा सुपर हिट फिल्मों में अपना नाम दर्ज करवा चुकी है वीक डेज में भी फिल्म को दर्ज को का अच्छा रिस्पॉंस मिल रहा है कुछी दिनों में फिल्म ने डेट सो करोड रुपे के आक्टे को पार कर लिया है वहीं अब फिल्म तेजी से 200 करोड कलब में सामिल होने के लिए आगे बढ़ रही है सिंगर राहूल वैदे और एक्ट्रेस दिसा परमार की घर जल्द किरकारी गुजने वाली है दोनों जल्दी पैरेंट्स बनने वाले हैं पोसल मीडिया पर उन्होंने फैंस को यह गुड निउस दी है इंडियन टी-20 लीग में आज लखनव और कोलकाता के बीच मुकाबला खेला जा रहा है यह मैच कोलकाता में खेला जा रहा है